bollywood एक्टर ऋषि कपूर अपने ट्वीटस को लेकर आए दिन सुर्खियों में बने रहते हैं। ऋषि के एक ट्वीट के बाद से ही वे ट्रोल होना शुरू हो जाते हैं और अब एक बार फिर वे अपने ट्वीट को लेकर ट्रोल हुए हैं, जिसकी वजह से वे सुर्खियां में आ गए हैं। दरअसल एक्टर अपनी आने वाली फिल्म राजमा चावल की शूटिंग के लिए दिल्ली के चांदनी चौक पहुंचे थे और शूटिंग से समय निकालकर वे ईद के मौके पर ईद-ए-मिलाद-उन-नबी की नमाज अदा करने के लिए जामा मस्जिद पहुंचे। यहां पर ऋषि कपूर ने नमाज अदा की और फिर सभी को ईद की बधाई भी दी और अपनी एक फोटो ट्विटर पर पोस्ट की, जिसके बाद वे ट्रोल होना शुरू हो गए। इस फोटो को देखकर व्यूअर्स ने लिखा कि आप पाकिस्तान क्यों नहीं चले जाते हैं? लोगों ने इस पर तीखी प्रतिक्रिया देते हुए लिखा कि सर.कश्मीर पाकिस्तान का है, यह आइडिया वहां जरूर सुनाना, तालियां बजेंगी। तो कुछ ने लिखा कि आप पाकिस्तान ही क्यों नहीं चले जाते हैं। इससे पहले भी ऋषि कपूर ने अपनी फिल्म मुल्क से जुड़ा अपना एक फोटो पोस्ट किया था, जिसे लेकर वे खूब ट्रोल हुए थे। व्यूअर्स ने ऋषि के इस लुक के बारे में कहा था कि वे आतंकी हाफिज सईद की तरह दिख रहे हैं। इस पर ट्वीट करते हुए एक व्यूअर ने लिखा था, जी ओ ऋषि जी। इसके साथ ही लिखा कि हिंदुत्व खतरे में है, हर बार हिंदू कलाकार को ही क्यों मुस्लिम किरदार दिया जाता है। साथ ही लिखा था कि Hafiz Saeed except the deans everything matches I guess. इन सभी ट्वीटस का जवाब देते हुए ऋषि ने कहा कि मेरा सच लिखना लोगों को रास नहीं आता है, मैं किसी को भावनाएं आहत करने के लिए ट्वीट नहीं करता हूं, बस मेरे दिल में जो आता है वो करता हूं, लेकिन लोगों को उनकी बातें समझ नहीं आती है, इसलिए बवाल मचा देते हैं। बता दें कि ऋषि कपूर फिल्म की शूटिंग के चलते एक हफ्ते तक दिल्ली में रहेंगे। फिल्म की शूटिंग चांदनी चौक के किनारी बाजार में मौजूद एक हवेली में हो रही है, जिसका नाम लच्छूराम की हवेली है।